में अपन दिक कोज्याओं के बारे में देखेंगे, दिक कोज्याएं क्या होती है। तो जैसे देखो इधर ये अपने पास एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। यहाँ पे कोई लाइन है, मैं मान लेता हूँ कौन सी लाइन है, ए बी कोई रेखा है, उसके समांतर मूल बिंदु से मैंने एक रेखा खींची, कौन सी बेटा, ओ पी। मुझे इस ए बी रेखा की दिक कोज्याएं निकालनी है, तो मैंने ए बी के समांतर एक रेखा मूल बिंदु से खींची। अगर ओ पी रेखा के साथ, ओ पी रेखा अक्षों के साथ जो कोण बनाएगी वही कोण ए बी रेखा के साथ भी सेम होंगे, है ना, तो वही कोण ए बी रेखा भी बनाएगी। तो मैंने मान लिया कि ओ पी रेखा एक्स अक्ष के साथ अल्फा कोण बनाती है, वाई अक्ष के साथ बीटा कोण बनाती है और जेड अक्ष के साथ कौन सा कोण बनाती है, गामा। तो ये जो कोस अल्फा और कोस बीटा और कोस गामा, इसको अपन बोलते हैं दिक कोज्याएं, और दिक कोज्याओं को एल, एम और एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो एल एम एन क्या हो गई, दिक कोज्याएं, ठीक है। <clears throat> कौन सी रेखा की, ए बी रेखा की दिक कोज्याएं क्या हो गई बेटा, cos alpha, cos beta, cos gamma. जो रेखा है ना, जिस रेखा की दिक कोज्याएं आपको निकालनी, वह रेखा अक्षों के साथ जो कोण बनाती है उसकी कोसाइन है ना, कोस अल्फा, कोस बीटा और कोस गामा, जो जो एंगल बना रही वो एंगल की वैल्यू आप पुट कर दीजिए, आपके पास एल एम एन की वैल्यू आ जाएगी। और एल एम एन को ही अपन क्या बोलते हैं, दिक कोज्याएं। तो किसी भी रेखा की अपन दिक कोज्याएं निकाल सकते हैं अगर आपको एंगल मालूम हो। <clears throat> फिर एक रिलेशन होता है दिक कोज्याओं में, L square M square N square is equal to one. इसकी भी बहुत सारे क्वेश्चन में आपको जरूरत पड़ती है। तो एक तो दिक कोज्याएं कब निकाल सकते हैं अपन, जब एंगल गिवन हो, है ना, अक्षों के साथ जो कोण आपको मालूम है एक्स वाई जेड अक्षों के साथ, तो आप दिक कोज्याएं निकाल सकते हो। एक अब अगर आपको दिक अनुपात दे रखे हो, किसी रेखा के दिक अनुपात ज्ञात हो और आप दिक कोज्याएं निकालनी हो, वो भी निकाल सकते हैं। तो दिक अनुपात क्या देखें, ए बी सी अगर गिवन हो, ए बी सी गिवन हो तो एल बराबर फॉर्मूला हो जाएगा बेटा A upon under root A square B square C square, M बराबर B upon root A square B square C square, और एन इज इक्वल्स टू यहाँ लिख देता हूं मैं C upon root A square B square C square. ये भी दिक कोज्याएं हैं, एल एम एन दिक कोज्याएं हैं। कब, जब आपको दिक अनुपात पता हो।
ठीक है, एक बात मैं और बताना चाहता हूं, ये तो दिक कोज्याएं, जब दिक अनुपात आप अगर किसी रेखा के दिक अनुपात अगर आप ज्ञात कर सकते हो तो दिक कोज्याएं निकाल सकते हो आप, ठीक है। और एंगल आपको मालूम है तब भी दिक कोज्याएं आप निकाल सकते हो। दोनों के फॉर्मूले मैंने आपको बता दिए हैं। <clears throat> एक छोटी सी कंफ्यूजन बहुत रहती है, उसको मैं क्लियर करता हूं। देखो, किसी सदिश कोई बिंदु जैसे ए है, उसको मैंने मान लिया वन टू और थ्री, तो देखो ओ ए मतलब ए का स्थिति सदिश क्या होगा बेटा, ओ ए वेक्टर किसका, इस ओ बिंदु ए का स्थिति सदिश कहलाता ओ ए सदिश, जो हो जाएगा I plus two J plus three के बिंदु के आगे आप आई जे के लगा दीजिए, आपके पास क्या आ जाएगा बेटा, स्थिति सदिश, पोजीशन वेक्टर। अब इसको मैं ओ ए से रिप्रेजेंट करूं या ए से रिप्रेजेंट करूं, ये मेरी इच्छा है, आप कैसे भी रिप्रेजेंट इसको कर सकते हो। सदिशों का निरूपण होता है वो डबल लेटर से रिप्रेजेंटेशन और सिंगल लेटर से रिप्रेजेंटेशन। कभी इसीलिए बच्चे होते हैं कि ओ ए ए कैसे बन जाता है, ये प्रदर्शित करने का तरीका है कि आप ओ ए से रिप्रेजेंट करो या स्मॉल ए से रिप्रेजेंट करो किसी भी सदिश के स्थिति सदिश को। क्लियर है, ये आपकी इच्छा है। और एक ध्यान और बात रखनी है, सदिश हमेशा क्या देता है, दिक अनुपात। सदिश के आई जे के के गुणांक को हटा दो तो जरूरत पड़ने पर आप उसको ए बी सी के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो और जरूरत पड़ने पर बिंदु के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसीलिए कभी-कभी दिक अनुपात बिंदु बन जाता है और बिंदु को अपन स्थिति सदिश में कन्वर्ट कर सकते हैं, इसलिए बहुत परेशानी आती है कि कंफ्यूजन रहती है कि कौन सी चीज कहाँ है। तो दोनों से सदिश हमेशा दिक अनुपात देता है और सदिश बिंदु भी देता है। यानी अगर सदिश के गुणांक, सदिश के आई जे के के गुणांक को मैं लूं तो वो बिंदु भी बन सकता है और दिक अनुपात भी बन सकता है। आपको ये ध्यान रखना, सदिश के आई जे के हटा दिए तो बिंदु भी बन गया ना, दिक अनुपात भी बन गया। दिक अनुपात चाहिए तो आप एबीसी, एबीसी से रिप्रेजेंट कर दो और बिंदु चाहिए तो एक्स वन, वाई वन और जेड वन से रिप्रेजेंट कर सकते हो, ये आपकी इच्छा, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है कि आप कैसे उसको रिप्रेजेंट करो, ठीक है। तो सदिश दिक अनुपात भी देता है और बिंदु भी देता है। और इकाई सदिश, इकाई सदिश को अगर ए से रिप्रेजेंट करूं तो वेक्टर अपॉन वेक्टर का मैग्नीट्यूड है ना, सदिश बटा सदिश का परिणाम क्या कहलाता है, इकाई सदिश। और इकाई सदिश हमेशा दिक को ज्याय देता है, ये ध्यान रखना आप, डायरेक्शन कोसाइन।
तो सदिश हमेशा क्या देगा आपको? दिक अनुपात, जबकि इकाई सदिश यानी यूनिट वेक्टर आपको डायरेक्शन कोसाइन देता है ना, डायरेक्शन कोसाइन यानी दिक कोज्याएं आपको देगा कौन? इकाई सदिश। और सदिश क्या देता है? दिक अनुपात, है ना, डायरेक्शन रेशियो डी आर, और दिस इज व्हाट डी सी है ना शॉर्टकट में। ये दोनों टॉपिक बहुत काम के थे, बहुत सारी कंफ्यूजन है इसमें, इसलिए मैंने कंफ्यूजन क्लियर कर दी। फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। Enjoy the next video.